Hey guys, welcome back. तो गाइस हम लोग अपना एडमिन पैनल कंटिन्यू कर रहे हैं। जैसे कि प्रीवियस वीडियो में हम लोग ने देखा कि कैटेगरीज का हम लोग पूरा कंप्लीट कर चुके थे, एडिट, अपडेट, डिलीट, फेच और ऐड करने के लिए। सो गाइस अभी आते हैं प्रोडक्ट्स पे। So let's click on this product और यहाँ पे अभी देखें प्रोडक्ट फॉन्ट नहीं है, तो इसके मतलब यहाँ पे चलते हैं और प्रोडक्ट डॉट पी एच पी एक पेज बनाते हैं। तो वहाँ पे हम एक अपने एडमिन फोल्डर के अंदर हम एक पेज बनाएंगे कॉल्ड products dot P H P और यहाँ पे products dot P H P है एक और पेज बनाएंगे जो कि क्रिएट करने के लिए, मतलब इंसर्ट करने के लिए डेटा। तो चलिए वापस इधर चलते हैं, रिफ़्रेश करिए और जैसे कि आप देख सकते हैं कि कैटेगरी पेज में ये साइड बार, ये यूज़र इंटरफेस जो बना है, तो हम सेम कॉपी करते हैं उसको, ठीक है, और जो नहीं चाहिए वो निकाल देंगे। तो सेम थिंग हमें रिपीट करना है। तो लेट्स गेट देयर और ये रहा अपना कैटेगरी का डेटा। तो हम सिर्फ डिज़ाइन ले रहे हैं यहाँ से और कुछ नहीं। तो डिज़ाइनिंग के लिए हमें यहाँ पर आना पड़ रहा है। सो लेट्स कॉपी ये अपना साइड बार, सभी ऑथेंटिकेशन सब कुछ यहाँ पे रहेगा। And coming back to footer, footer से पहले हमें ये टेबल भी चाहिए। इस टेबल को कॉपी कर लेते हैं लास्ट तक, कॉपी कीजिए और यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए। डन। एंड नाउ इसे मिनिमाइज करते हैं और यहाँ पे जो डेटा चाहिए उसे रख लीजिए, नहीं तो निकाल दीजिए। अब इसमें डेटा फेच कर लेना है। तो जैसे कि आप प्रोडक्ट डॉट पी एच पी पे हैं, तो जैसे आप टेबल क्रिएट करेंगे तो प्रोडक्ट्स में हमें कुछ टेबल क्रिएट करना था, ठीक है, इंसर्ट करने के लिए। तो हमने ऑलरेडी कुछ टेबल प्रोडक्ट का डिज़ाइन रेडी कर लिया है और यहाँ पे डमी डिटेल्स एंटर कर लिए हैं। तो ये स्ट्रक्चर पे क्लिक करते हैं हम और यहाँ पे देख सकते हैं आप कि टेबल कैटेगरी आईडी, जो कि इस कैटेगरी का आईडी रहेगा, नेम रहेगा, small description, long description, price, offer price, tax, quantity, image, status और क्रिएटेड एट। ये फील्ड्स हमने क्रिएट कर लिया है प्रोडक्ट के लिए। सो गाइस आपको अगर नहीं पता ये कैसे क्रिएट किया जाता है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है कि how to create a table in P H P my admin. So guys continue करते हैं इसी टेबल को फेच करने के लिए। तो यहाँ पे अपना प्रोडक्ट्स है, तो ये प्रोडक्ट्स का टेबल का नाम हम कॉल करते हैं और यहाँ क्वेरी में एग्जीक्यूट करते हैं। सो लेट्स पेस्ट हियर और ये database कनेक्शन रहेगा जो कि क्वेरी एग्जीक्यूट करता है। माई क्वेरी फंक्शन से हम लोग database कनेक्शन देंगे, फिर उसके बाद क्वेरी को एग्जीक्यूट करेंगे। तो ये रहा अपना क्वेरी, ये रिटर्न है। एंड नाउ गाइस यहाँ पे ये क्वेरी रन करेंगे तो इस वेरिएबल के मदद से हम चेक कर सकते हैं कि डेटा है कि नहीं इसके अंदर। तो चेक करने के लिए MySQL number of रोज लगता है, जो कि अगर डेटा है तो उसके ऊपर आइए, नहीं तो सीधी बात नो रिकॉर्ड फाउंड यहाँ पे लिख देना है। सो, अभी क्या क्या हमें इंटीग्रेट करना है, तो यहाँ पे देखते हैं कि डॉलर क्वेरी रन जो है और ये कैटेगरी आइटम है, तो ये डॉलर क्वेरी रन जो भी डेटा अगर आया है उसको कैटेगरी आइटम में रखा हुआ है। तो यहाँ पे एडिट कर लेते हैं अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से। तो इस साइड बार को क्लोज करते हैं और यहाँ पे कुछ रखते हैं प्रोडक्ट नेम रख लेते हैं और जैसे कि एक स्टेटस रहेगा और यहाँ पे क्रिएटेड एट रहेगा। और ये जो है ट्रेंडिंग के बदले क्या रख सकते हैं हम, अपने database में देख लीजिए, एक काम करते हैं प्राइस रख लेते हैं। तो इसका प्राइस ले लीजिए और यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए। डन, कैपिटल पी लगा देते हैं। सो गाइस इसके हिसाब से हमें टेबल का कॉलम नेम्स यहाँ पे कॉल कर लेना है। तो पहली बात ये हम वेरिएबल चेंज कर लेते हैं। सो, इसमें कुछ नहीं चाहिए, निकाल दीजिए इसको। कमिंग बैक टू नेम हो गया, प्राइस हो गया। तो प्राइस अभी प्राइस का कॉलम कैसे क्रिएट हुआ है, यहाँ पे नेम है और प्राइस है, तो नेम और प्राइस पेस्ट कर लीजिए। P R I C E price. And guys जो जो रहा नेक्स्ट आके स्टेटस है, राइट। तो स्टेटस चेक करने के लिए सेम स्टेटस वैल्यू है, तो स्टेटस आके ये क्या है कि यहाँ पे S T A T U S correct spelling है, तो वही हमें इंसर्ट करना है। टर्नरी ऑपरेटर के मदद से हम चेक कर ले रहे हैं, अगर स्टेटस वन है तो जो कि चेक्ड रहेगा, ठीक है, डन। एंड ये रहा अपना क्रिएटेड एट, तो ये क्रिएटेड एट जो दिख रहा है ये आपको ये कॉलम नेम है लास्ट वाला, और वो चीज़ यहाँ पे दिख जा रहा है। और उसके बाद एडिट बटन है, तो यहाँ पे एडिट के लिए अभी हम निकाल देते हैं क्योंकि अभी एडिट नहीं बन रहा है, तो यहाँ पे हैशटैग लगा के छोड़ देते हैं। और ये जो डिलीट का कोड है इसे भी हम निकाल देते हैं और यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए। अभी डमी के लिए ये डिलीट का ऑप्शन रख देते हैं, यहाँ पे डिलीट और सक्सेस से डेंजर लगा देते हैं, डन। सो गाइस अभी ये रहा वेरिएबल का नाम, क्योंकि मैच नहीं हो रहा है, तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, कंट्रोल डी करके सेलेक्ट कर लीजिए सभी और इसे कहते हैं प्रोडक्ट अंडरस्कोर आइटम, यहाँ पे प्रोडक्ट आइटम रख लेते हैं एज सिंपल। सेव करिए और इसे एग्जीक्यूट करते हैं, देखते हैं डेटा आ रहा है कि नहीं। सो लेट्स गेट बैक और यहाँ पर रिफ्रेश करते हैं। यहाँ पे नहीं, ये products dot P H P file पे क्लिक करिए और आपको आउटपुट मिल गया। तो पहले ये चेंज करते हैं टाइटल इसका कि प्रोडक्ट्स रहेगा, कहाँ गया इसका टाइटल, ये रहा। तो आप कह सकते हैं गिफ्ट कैटेगरी के बदले गिफ्ट प्रोडक्ट्स। सेव कर दीजिए और ये जो मॉडल है इसे निकाल दीजिए। तो इसको ऐड रखिए और यहाँ पे आप देख सकते हैं रिफ्रेश, गिफ्ट प्रोडक्ट्स आ चुका है और ये रहा ऐड बटन। तो ये ऐड बटन क्लिक करने पे क्या होगा, ऐड कैटेगरी करके ऑप्शन आएगा। सो लेट्स क्रिएट दैट, एक पेज क्रिएट करते हैं। तो उसके पहले आपको यहाँ पे नाम देना पड़ेगा कि प्रोडक्ट वेयर ऐड कहेंगे डॉट PHP. सो इसको कॉपी करिए और क्रिएट करिए एक पेज प्रोडक्ट ऐड या प्रोडक्ट क्रिएट के नाम से, जैसे भी आपको ठीक लगे। तो यहाँ पे हम अभी प्रोडक्ट ऐड ही कर देते हैं और एंटर कर दीजिए।
प्रोडक्ट ऐड पेज आ चुका है और ये रहा, और इसे रिफ्रेश करके यहाँ पे चेक करते हैं। लेट्स रिफ्रेश करिए और ये ऐड बटन पे क्लिक करिए, ऐड, और यहाँ पे ऐड डॉट पी एच पी आ चुका है। सो गाइस अभी हम इसको पेज डिज़ाइन के लिए ये सेम जैसे इंटीग्रेट किया गया था, अभी हम लोगों ने प्रोडक्ट्स के लिए उसके लिए उसके इंटीग्रेट करते हैं। सो, आते हैं products dot P H P page पे और जैसे कि जो जो रिक्वायरमेंट्स है उसके हिसाब से ले लेना है। हमें इस इस पेज का टेबल नहीं चाहिए तो जस्ट टेबल छोड़ के बाकी सब कुछ ले लेते हैं इस पर। सो गाइस ये रहा अपना कार्ड बॉडी से शुरू करते हैं, ये लास्ट ऊपर तक ले लेते हैं। एंड यहाँ पे नीचे फिर से आइए और टेबल एंडिंग को छोड़ के यहाँ तक बॉटम तक कॉपी कर लीजिए और वापस पेस्ट कर दीजिए। एज सिंपल सेव करिए और आउटपुट चेक करते हैं। आउटपुट चेक करेंगे, यहाँ पे ऐड पे क्लिक करिए तो आपको प्रोडक्ट ऐड डॉट पी एच पी पे आ चुके हैं और यहाँ पे टाइटल चेंज करते हैं, गिफ्ट प्रोडक्ट कहते हैं ऐड, और ये जो ऐड बटन है इसे कहते हैं बैक बटन, और इसका बटन डेंजर कह देते हैं और इसे कह देते हैं प्रोडक्ट पेज पे चले जाओ करके, product dot P H P. Let's refresh और यहाँ पे देख सकते हैं, क्लिक करिए, प्रोडक्ट्स डॉट पी एच पी पे आ चुके हैं, राइट। तो गाइस यहाँ पे हम देख चुके हैं फेच भी करने के लिए और प्रोडक्ट पेज क्रिएट भी करने के लिए। सो गाइस चलिए अब इसे हम कंटिन्यू कर लेते हैं इंसर्ट करने के लिए भी। टाइप करते हैं, तो टाइप करने से पहले अपने कोड पे चलिए और ये रहा कार्ड बॉडी। तो यहाँ पे आपको form डिज़ाइन बनाना है। सो form डिज़ाइन के लिए आपको बूटस्ट्रैप आना चाहिए, अगर नहीं आता है तो आप यहाँ से आप एक कोई form डिज़ाइन इनपुट का कॉपी कर सकते हैं। form करके क्लिक करेंगे तो आपको कुछ ना कुछ डिज़ाइन मिल ही जाता है इस पर। तो यहाँ से ये इस तरह से आप रिक्वायरमेंट्स उठा के आप कॉपी कर लीजिए। तो गाइस हम डायरेक्टली टाइप कर लेते हैं, एक रो बनाएंगे, फिर कॉलम रहेगा, कॉलम एम डी फोर रख लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे पहले ट्वेल्व रखते हैं, ये मिस हो गया कुछ, कॉलम एम डी ट्वेल्व। एंड अभी इसके अंदर हमें ग्रुप में असाइन करना है, तो form ग्रुप और इसे एक लेबल क्रिएट करिए, इसको फॉर निकाल दीजिए और कहिए प्रोडक्ट नेम, और इससे पहले हमें कैटेगरी भी लेना है, तो इनपुट टाइप ऑफ जो कि रहेगा नेम, यहाँ पे देते हैं नेम डायरेक्टली और प्लेस होल्डर दे दीजिए एंटर प्रोडक्ट नेम, और वापस यहाँ पे रहेगा क्लास जो कि form hyphen control. Done. Save करिए और आउटपुट चेक करते हैं इसका। रिफ्रेश करिए, आपको एक इनपुट बॉक्स रेडी मिल गया, लेकिन इसका डिज़ाइन नहीं आया। क्यों? फॉर्म स्पेलिंग रॉन्ग था, स्पेलिंग करेक्ट और आउटपुट सही आ चुका है। सो गाइस इसके हिसाब से हमें इनपुट बॉक्स क्रिएट करना है जो कि इतना टेबल्स जो हमको डेटा चाहिए। So guys let's create that. हम अभी क्रिएट करके आपको आउटपुट दिखाएंगे सीधा, क्योंकि टाइम एक्सटेंड हो जाता है, इसके लिए जस्ट एक फॉर्म रेडी करके आपको दिखाते हैं। सो गाइस अपना ये फॉर्म डिज़ाइन हो चुका है। एंड नाउ अभी हमें ये दिखाते हैं कि क्या-क्या हमने डिज़ाइन किया है। तो जैसे कि स्मॉल डिस्क्रिप्शन है, लॉन्ग डिस्क्रिप्शन है, सिंपल सा टेक्स्ट बॉक्सेस है, टेक्स्ट एरिया है। तो स्मॉल डिस्क्रिप्शन, लॉन्ग डिस्क्रिप्शन, एक प्राइस के लिए यहाँ पे है प्राइस, नेम एट्रीब्यूट के साथ दे दिए हैं, ये ऑफर प्राइस रहेगा, और फिर टैक्स, देन स्टेटस रहेगा जो कि चेक बॉक्स में है, एंड फिर एक इमेज अपलोड करने के लिए यहाँ पे एक इमेज टैग जो कि इनपुट टाइप फाइल रहेगा, ठीक है, और एक सेव बटन है जो कि सबमिट रहेगा। तो ये सेव बटन सबमिट है एंड सिंपल सा नेम दिया है प्रोडक्ट सेव करने के लिए। सो गाइस इसका आउटपुट चेक करते हैं एंड सो पहले let's go to Google Chrome और यहाँ पे आप रिफ्रेश करिए। सो आपका आउटपुट दिख रहा है, राइट। सो यहाँ पे फॉर्म डिज़ाइन रेडी कर चुके हैं। सो गाइस इस वीडियो में इतना ही एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कि इसको कैसे डेटा को सेव किया जाए। जो भी डेटा आप इंसर्ट कर रहे हैं ये प्राइसिंग के साथ tags and this with the image also. So guys thank you for watching this video. Please continue next video about this part.